अर्मेश की आए देरे आत्मी क्या कर रहा है दू सक्चीन मैं सोच रहा हूँ मेरे हाथ में यह जो दो तीली है यह मैस्टिक तीली इसकी मदद से मैं एक लिटर की पेपसी की बॉटर जिसमें पानी भरा हो आये फूल तरह से उसको उठा के दिखा सकता हूं कि कि एए पास एक जादू है चमाने दिखाने वाला मिस्ट से करेगा तु मैं होई नहीं सकता है लगी शंप इते लगीं नहीं होता एक हजार रुपय मुझे हो जाएंंगे तो उठाए नहीं सकता अगर मैंने उठा सब लेगा क्या इसे उठाएगा याने किस तरह उठाएगा बीना support के मैं तुझे प्रेक्टीकाल करके दिखागा और वो भी practical करके देखाओंगा दब तुमाने गा बीना support के कैसे उठाएगा इसको यही तो ज्यादु है तो चल दिखा फिर मुझे चल दिखा जैता हूँ हेलो गाइद्स मैं महेश सचिन के साथ आप सब का हमारे यूटूब चाइनल SB Plus धमाल में स्वागत करता हूँ दोस्तो जैसे के आपने स्टार्ट में देखा होगा कि सचिन के साथ मैंने एक चैलेंज लगा है वाटर बॉटल तीली की मदद से उठाने का तो वो मैं कैसे करने माला हूँ तो मैं यही इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ I hope आप सबको इस वीडियो में बहुत मज़ा आएगा और इसके पीछे का लॉजिक क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगा तो इस वीडियो में आप लास तक बने रहिए और प्लीज अगर आपको वीडियो प्रसंद आए तो हमारे चैनल SB Plus धमाल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेर कीजिए तो चलिए अपन लोग अपने इस एक्सपेरिमेंट को स्टार्ट करते है अर्ब और यह क्या किया तूने यह क्या है लग आजसे देखो सचीन यह है माच Audreyष की तीली मैंने 4 तील का उसचिया है दो तीली ऊपर है और एक धागा है एक तीली सेंटर में है और एक टीली लास्ट में इ आर यह ठागे की नीचे देख सचिन यह जो है बोटल यह पूरी तरफ पानी से भरी हुई पेपसी की बोटल है और इसमें मैंने पानी भर दिया तू तो बोला था मुझे कि बीना सपोर्ट के उठाऊंगा लेकिन यह क्या है तुने उपर तो सपोर्ट रखा हुआ है अब तो मुझे तुरे को जादू भी खाना ह सपोर्ट पर ही खड़ी है यह उठाएगा तो यह बोटल नीचे गिर जाएगी अभी यह मैं सपोर्ट हटा रहा हूँ तो तू देख यह बोटल गिरेगी या नहीं ठीक है कुछ भी पेक मत तू मेरे को कुछ भी पेक मत तू हजार रुपए रेडी राख देख मैं तरे हज राद टू त्री अरे कैसे रहे देखा मेरा कमाल तूने चिपकाया तो नहीं ने इसको कुछ नहीं चिपकाया तू जरा जूम करके दिखा यह देख इसमें कुछ नहीं चिपकाया है मैंने और नीचे भी ले बोटल बेविकोच सपोर्ट या एक्स्ट्रा सबोर्ट कुछ भ यह जो बातल और यह तीली का जो बैलेंसिंग है इसके पीछे का रिजन तार्क फोर्स है तो यही मैं तुझे आज एक्स्प्लेंट करने वाला हूँ और अपने दर्शब को बताने वाला हूँ ठीक है बता भई यह कैसे हुआ मीरे को बहुत ही एक्सायटमेंट होरी है सुनने के लिए यह तुने कैसे किया देखों मैंने क्या किया है यह तीली है इसमें जो धागा मैं लगाया है और इसमें 1700 की बॉटल है तो अभी हो रहा क्या यह तू यह जो बॉटल है इसको बेट हो नीचे यह सब्ससक्राइब कर स्यंद्ध कई और यह जो कोषिए होगा है और जो मुझ सेली सद्रेसा घब कि खोगा हो कले लिए और स्क्राइब कने T दीलीज़ ड्रden यह सब्सक्राइब मुझा है और सब्सक्राइब कर?". यह जो देखा इंधर जाना है यह दोनों का इसे इसे इस moral हैं बहूत है इसे इस वाल्य ते ओल तो यहां imbalance कोने के वज़े से यह bottle गिर जाती है इसके फिर यही है इसे को प्राक्टीकली करके दिखाता हूं मैं इस तिली को जरा सा imbalance करता हूं हाँ दीखा बाइ अभी मैं इसको थोड़ा सा imbalance करता हूं अरे गिर गई मुझे लगा वो चिप काया था क्या तुने यह तो बिना सपोर्ट के खड़ी थी यार थोड़ा सा तार्क फोर्स इंबालनस हो गया और यह बोटल गिर गई मैं तो शर्थ हार गया भी आजार रुपए मेरे पक्के शाब की पार्टी मेरी पक्की चल आजार रुपए तो दे दूँगा मैं तुझा भी लेकिन मैं तो हार गया अगली वीडियो में मैं तुझा हाराओंगा चल कोई बात में तो देखा आपने कैसे मेरा दोस्ट सचीन मेरे से एक शर्थ हार गया क्योंकि उसे मालूम नहीं था कि इस बॉटल के और धागे की पीछे क्या रिजन है तो यही मुझे प्रूफ करना था यह जो बॉटल और धागे का जो एक्सपरिमेंट था तो इसके पीछे टॉर्क पावर का रिजन था इसके बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन आपको इंटरनेट पे मिल जाएगी तो प्लीज अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आ है तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और अपने दोस्तों में सब्सक्राइब कीजिए